हेलो डियर स्टूडेंट, कैसे हैं आप लोग? होप आप सब अच्छे होंगे। तो चलिए आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। आज का लेक्चर स्टार्ट करने से पहले जो लास्ट लेक्चर में हमने पढ़ाई की थी, पहले मैं उसका रिवीजन करूंगा, फिर आज के लेक्चर को हम कंटिन्यू करेंगे। तो इसके पहले वाले लेक्चर में हमने देखा था Book Keeping का इंट्रोडक्शन हमने स्टार्ट किया था और Book Keeping का मीनिंग क्या होता है वो मैंने आपको बताया था। Book Keeping का मीनिंग मैंने आपको क्या बताया था, Book Keeping जो होता है, book keeping is a book keeping is a process of recording business transaction which involve exchange of money or money worth. इसका मतलब ये होता है, Book Keeping का मतलब ये है, सिंपल सा मीनिंग ये है कि जो भी Business के ट्रांजैक्शंस होते हैं, जो भी आप Business में एक्टिविटीज़ करते हो, वो एक्टिविटीज़ क्या हो सकती है। मैंने आपको कुछ एग्जांपल्स बताए थे, जैसे परचेज है, सेल है, पेमेंट ऑफ सैलरी है, पेमेंट ऑफ रेंट है, इलेक्ट्रिसिटी का बिल पेमेंट करना है, बहुत से तारे सारे खर्चे होते हैं। वो खर्चे को या फिर इनकम को रिकॉर्ड करने को हम क्या बोलते हैं, Book Keeping. और जो भी ट्रांजेक्शन होते हैं वो कौन से टर्म में होने चाहिए, मॉनिटरी टर्म में होने चाहिए। तो ये हमने लास्ट लेक्चर में ये सब सीखा था। तो आज मैं क्या करने जा रहा हूँ, उसी डेफिनेशन को जो Book Keeping का हमारा मीनिंग है, Book Keeping का जो डेफिनेशन है या फिर आप Book Keeping का मीनिंग बता सकते हो, उसे मैं और डिटेल में और अच्छे तरीके से यहाँ पे आपको बताऊँगा। ठीक है, तो चलिए आज का लेक्चर हमारा स्टार्ट करते हैं। लेक्चर टू जो है Book Keeping का, और यहाँ पे हमारा मेन टॉपिक होगा Collection एंड Identification. अब Collection और Identification क्या होता है और Book Keeping से इसका क्या रिलेशन होता है, मैं वो आपको यहाँ पे समझाने जा रहा हूँ। Book Keeping को अगर मैं क्लासीफाई करूँ या फिर मैं उसे कुछ टुकड़े में, कुछ पार्ट में अगर डिवाइड करना चाहूँ तो मैं उसको ऐसा बोल सकता हूँ। Book Keeping में सबसे पहले आता है पार्ट Collection का। Collection का मतलब क्या होता है, उसके लिए मुझे आपको एक छोटा सा एग्जांपल देना पड़ेगा तो आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगा। जैसे कि आपने एक मोबाइल फ़ोन परचेस किया है जिसकी वारंटी वन ईयर की वारंटी है यहाँ पे, ठीक है, और सपोज़ आफ्टर सेवन मंथ, सात महीने हो गए, उसके बाद आपका मोबाइल ख़राब हो जाता है, तो आप क्या करोगे, आप उस मोबाइल को कहाँ पे लेके जाओगे, सर्विस सेंटर में। सर्विस सेंटर में लेके जाओगे, मोबाइल वहाँ पे दोगे तो वो आपका मोबाइल क्या कर देंगे, रिपेयर कर देंगे, और उसके लिए वो हो सकता है आपसे कोई कॉस्ट, कोई चार्जेस ना ले, because आपका जो मोबाइल है वो वारंटी पीरियड में है। तो इन सब प्रोसेस में एक बात इंपॉर्टेंट थी कि जब आप मोबाइल लेके जाते हो सर्विस सेंटर में तो वो आपसे इनवॉइस मांगते हैं, बिल मांगते हैं। वो आपसे पूछते हैं कि पहले तो आप हमें क्या दीजिए, मोबाइल का बिल दीजिए। जब आप मोबाइल का बिल वहाँ पे सबमिट करते हो तब जाके आपको वारंटी मिलती है। तो मैं आपको यही खाली यहाँ बताना चाहता था कि अगर आपको मोबाइल की वारंटी का बेनिफिट लेना है, उस मोबाइल की वारंटी की बेनिफिट लेना है, तो उसके लिए एक आपको डॉक्यूमेंट्स संभाल के रखना पड़ेगा जो है मोबाइल का बिल।
उसी तरीके से Book-keeping में जो भी आप एंट्री रिकॉर्ड करते हो, जो भी ट्रांजेक्शन रिकॉर्ड करते हो, उसके जो भी सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स होते हैं उसको भी हमें प्रॉपरली मेंटेन करके रखना चाहिए। उसी को हम बोलते हैं Collection. Collection मतलब संभाल के किसी चीज़ों को रखना। तो यहाँ पे मतलब मेरा वही है कि Book-keeping में जो भी ट्रांजेक्शन होंगे उसके डॉक्यूमेंटेशन को आपको प्रॉपरली मेंटेन करके रखना है। जैसे कि मैं आपको एक एग्जांपल बताता हूँ। Business के लिए आपको लैपटॉप खरीदना था, ठीक है, तो आपने लैपटॉप तो परचेस किया, उसके साथ आपको क्या मिलेगा, बिल मिलेगा, इनवॉइस। बिल को हम इनवॉइस भी बोलते हैं। जो भी लैपटॉप आपने परचेस किया उसका बिल भी मिलेगा। तो ये जो इनवॉइस है, ये जो बिल है, इसको आपको प्रॉपरली मेंटेन करके रखना पड़ेगा आपके पास। उसी को हम क्या बोलते हैं, Collection. तो I think जो Book-keeping का फर्स्ट स्टेप है Collection का, आपको ये समझ में आ गया होगा और उसके जो इम्पोर्टेंस है वो भी आपको समझ में आ गए होंगे कि इस डॉक्यूमेंट को हमें क्यों प्रॉपरली मेंटेन करके रखना है, because in future इस डॉक्यूमेंट का हमें यूज़ हो सकता है। अब बुकिंग, Book-keeping में और भी कुछ कुछ, अ, स्टेप्स हैं, जैसे कि Book-keeping में एक Identification भी होता है। Identification अभी थोड़ी देर में हम यहाँ पे कवर करेंगे। उसके साथ और क्या-क्या होता है जो Book-keeping में कवर होता है, एक होता है Measurement, और क्या होता है, Recording होता है। Recording को हम क्या बोलते हैं, जर्नल एंट्री पास करना। उसके बाद होता है आपका Classifying. Classifying का मतलब होता है Ledger बनाना। उसके बाद आता है Trail Balance. इन सब एक्टिविटी, ये जो छः एक्टिविटीज़ हैं, इनको अगर आप मिला दोगे तो आपका क्या बन जाएगा, Book-keeping. तो Book-keeping का जो प्रॉपर डेफिनेशन होता है वो ये है। अगर जो मैंने आपको पहला डेफिनेशन बताया, book keeping means recording the business transaction which relate exchange of money और Money Worth, वो डेफिनेशन, वो मीनिंग तो करेक्ट है ही, उसके साथ ये जो मीनिंग मैं आपको बता रहा हूँ ये भी करेक्ट है और इंपॉर्टेंट है, उससे रिलेटेड ही है, बट ये और डिटेल में है मीनिंग, ठीक है। तो एग्जाम के लिए आप वो भी लिख सकते हो, ये भी लिख सकते हो, बट ये जो आंसर होगा ये काफ़ी अच्छा आंसर होगा आपका, जो Book-keeping का मैं यहाँ पे डेफिनेशन आपको बताया। Book-keeping का मतलब क्या होगा, Collection होगा, Identification, then measurement, then recording, उसके बाद क्लासिफिकेशन, उसके बाद Trail Balance, ये सब स्टेप होते हैं। अब Collection तो हमने सीख लिया है, अब मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूँगा कि Identification का मतलब क्या होता है। देखिए, Identification का मतलब ये है कि आप कोई भी Business Transaction करते हो, कोई भी Business Transaction करते हैं हम, तो उसे मैं दो पार्ट में डिवाइड कर सकता हूँ। फर्स्ट पार्ट को मैं बोलूँगा रेवेन्यू, और जो सेकेंड पार्ट होता है उसे हम बोलते हैं कैपिटल ट्रांजेक्शन। पहले पार्ट को क्या बोलते हैं, रेवेन्यू, और दूसरे पार्ट को क्या बोलते हैं, कैपिटल ट्रांजेक्शन। इसका मतलब कोई भी Business Transaction हो उसे हम दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। अब रेवेन्यू ट्रांजेक्शन कब बोलेंगे और कब कैपिटल बोलेंगे, तो वो होता है बेनिफिट अप टू वन ईयर। मतलब आपने कोई भी ट्रांजेक्शन किया और उसका बेनिफिट, उसका बेनिफिट आपको एक साल तक ही मिलेगा, तो उसे हम बोलेंगे रेवेन्यू ट्रांजेक्शन। और अगर उसका बेनिफिट जो है आपको एक साल से ज़्यादा मिल रहा है तो हम उसे क्या बोलेंगे, कैपिटल ट्रांजेक्शन बोलेंगे।
तो ठीक है, तो Identification का मतलब ये होता है कि कोई भी Business Transaction हुआ है तो सबसे पहले हमें आइडेंटिफाई करना है कि वो रेवेन्यू ट्रांजैक्शन है या फिर कैपिटल ट्रांजैक्शन है। रेवेन्यू ट्रांजैक्शन का मतलब जब जो भी हमने एक्टिविटी की है उसका बेनिफिट एक साल तक मिलेगा तो रेवेन्यू, और एक साल से ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा तो उसे हम बोलेंगे कैपिटल ट्रांजैक्शन। अब यहाँ पे मैं आपको कुछ रेवेन्यू ट्रांजैक्शन और कैपिटल ट्रांजैक्शन के एग्जाम्पल्स बता देता हूँ, तो उससे क्या होगा, आपको ये अंडरस्टैंडिंग और अच्छे से आ जाएगी। देखिए रॉ मटेरियल, आप मुझे बताइए अगर आप Business के लिए रॉ मटेरियल परचेस करते हो, ठीक है, तो उसका यूज़ आप कितने दिन करोगे? रॉ मटेरियल तो नॉर्मली डेली यूज़ होता है या वीकली हो सकता है या ज़्यादा से ज़्यादा आप मंथली बोल सकते हो। तो एक साल के अंदर तो आप रॉ मटेरियल यूज़ कर ही लोगे। जैसे यहाँ पे मैंने एक एग्जांपल लिया आयरन का। फॉर एग्जांपल आपकी कार मेकिंग कंपनी, आपका कार को मैन्युफैक्चर करते हो, कार, कार मेकिंग कंपनी, तो वहाँ पे जो आयरन का यूज़ होता है वो तो डेली बेसिस पे होता रहेगा ना, तो इसके लिए इसे हम क्या बोलेंगे, रेवेन्यू ट्रांजैक्शन। एक और एग्जांपल मैं बताता हूँ आपको, रेंट। जैसे आपने प्रीमाइसेस रेंट पे लिया है जहाँ पे आपका प्रोडक्शन होता है, ठीक है, तो वहाँ पे अगर आपका प्रोडक्शन होता है तो रेंट तो आपको मंथली पे करना पड़ता है, तो ये एक्सपेंस का जो खर्चा है वो तो मंथली है, इसके लिए हम इसे क्या बोलेंगे, रेवेन्यू बोलेंगे। सैलरी, आपके ऑफिस में जो स्टाफ काम करते हैं आपको उन्हें क्या पे करना पड़ता है, सैलरी पे करना पड़ता है, ठीक है, और सैलरी कैसे पे करते हैं, मंथली पे करते हैं, तो ये भी हमारा कौन सा ट्रांजेक्शन माना जाएगा, रेवेन्यू ट्रांजेक्शन माना जाएगा। एक और एग्जांपल यहाँ पे लाइट बिल, इलेक्ट्रिसिटी जो भी हम पे करते हैं वो भी नॉर्मली मंथली बेसिस होता है, तो वो भी हमारा कौन सा ट्रांजेक्शन हो गया, रेवेन्यू ट्रांजेक्शन हो गया। अब हम बात करते हैं कैपिटल ट्रांजेक्शन्स की। देखिए आपने कोई मशीनरी परचेज की है for the purpose of production. अब मशीनरी या तो हम डेली तो परचेज करते नहीं या फिर मंथली परचेज नहीं करते, वो तो सालों साल यूज़ होती हैं, उनका कॉस्ट भी बहुत ज़्यादा होता है, तो उसे हम क्या बोलेंगे, कैपिटल ट्रांजेक्शन, because इस मशीनरी का बेनिफिट हमें एक साल से ज़्यादा मिलने वाला है, तो ये हमारा कौन सा ट्रांजेक्शन हो जाएगा, कैपिटल ट्रांजेक्शन हो जाएगा। कैपिटल ट्रांजेक्शन के कुछ और एग्जाम्पल मैं आपको बताता हूँ यहाँ पे, जैसे कंप्यूटर, आपके ऑफिस के लिए आपको कंप्यूटर यूज़ होगा, आपने कंप्यूटर परचेस किया है तो नॉर्मली कंप्यूटर का जो लाइफ होता है एक साल से ज़्यादा होता है। आप कोई कंप्यूटर भी परचेस करते होगे तो देखोगे उसका जो वारंटी होती है एक साल से ज़्यादा होती है, तो नॉर्मली इसका बेनिफिट एक साल से ज़्यादा मिलता है, तो उसे हम क्या बोलते हैं, कैपिटल ट्रांजेक्शन बोलते हैं। फर्नीचर, अगर आपके ऑफिस के लिए आपको फर्नीचर की ज़रूरत पड़ेगी जहाँ पे आपका स्टाफ रहेगा, ठीक है, तो उसे उसका यूज़ भी एक साल से ज़्यादा ही होने वाला है। फर्नीचर, आपके घर में भी फर्नीचर होंगे जिसका यूज़ एक साल से ज़्यादा ही होता है, वो एक साल से ज़्यादा ही चलता है, तो इसीलिए हम उसे क्या बोलेंगे, कैपिटल ट्रांजेक्शन बोलेंगे।
बिल्डिंग, अगर आपका खुद का बिल्डिंग है, आपका खुद का ऑफिस है, तो बिल्डिंग की लाइफ तो मोर देन फिफ्टी ईयर्स से ज़्यादा भी होती है, हंड्रेड ईयर्स भी होते हैं उनके लाइफ, तो इसे भी हम क्या बोलेंगे, कैपिटल ट्रांजेक्शन। अब मैं आपको एक बात बताता हूँ कि रेवेन्यू और कैपिटल ट्रांजेक्शन मैंने आपको बताया क्यों, हमने इसे दो कैटेगरी में डिवाइड क्यों किया है, because हमारा जो पर्पज़ है, अकाउंटिंग का जो पर्पज़ होता है, अकाउंटिंग में हम दो स्टेटमेंट बनाते हैं। पहले स्टेटमेंट को हम बोलते हैं profit and loss account statement, ठीक है। तो उसमें रेवेन्यू जो ट्रांजेक्शन होते हैं ना, वो ट्रांजेक्शन हम यहाँ पे रिकॉर्ड करते हैं। जो भी जिस जो भी ट्रांजेक्शन का बेनिफिट हमें एक साल तक ही मिलने वाला है, उसे हम प्रॉफिट एंड लॉस में रिकॉर्ड करते हैं। और प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट जो हमारा होता है वो एक साल का ही बनता है, मतलब एक साल के पीरियड के लिए हम अकाउंटिंग बनाते हैं, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाते हैं। उसी तरीके से जो कैपिटल ट्रांजेक्शन होता है उसे हम रिकॉर्ड करते हैं बैलेंस शीट में, उसे हम क्या बोलते हैं, बैलेंस शीट बोलते हैं। जो भी असेट्स का या फिर जो भी एक्सपेंसेस का बेनिफिट आपको एक साल से ज़्यादा मिलने वाला है, उसे हम कहाँ रिकॉर्ड कर लेते हैं, बैलेंस शीट में। इसका मतलब ये है कि रॉ मटेरियल है, रेंट है, सैलरी है, ये जो भी सब एक्सपेंसेस है वो हम कहाँ पे रिकॉर्ड करेंगे, प्रॉफिट एंड लॉस में। और जो मशीनरी है, कंप्यूटर है, फर्नीचर है, बिल्डिंग है, इस तरीके के जो भी खर्चा आपने इनकर्ड किए हैं, खर्चा किया है जिसका बेनिफिट आपको एक साल से ज़्यादा मिलने वाला है, उसे हम बैलेंस शीट में रिकॉर्ड करते हैं। अब प्रॉफिट एंड लॉस को हम क्या बोलते हैं, फाइनेंशियल रिजल्ट बोलते हैं, financial result. Because profit and loss account बनाने के बाद आपको क्या पता चलता है, आपको ये पता चलता है कि आपके Business में प्रॉफिट हुआ है या लॉस हुआ है। तो इसीलिए इस स्टेटमेंट को हम क्या बोलते हैं, फाइनेंशियल रिजल्ट भी बोलते हैं। प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट को हम फाइनेंशियल रिजल्ट भी बोलते हैं। उसी तरीके से बैलेंस शीट को हम क्या बोलते हैं, फाइनेंशियल पोजीशन बोलते हैं। Because यहाँ पे आपके पूरे असेट्स रिकॉर्ड होते हैं और आपको किसको कितने पैसे देने हैं और किससे कितने पैसे लेने हैं वो भी यहाँ पे रिकॉर्ड होता है, कहाँ पे, बैलेंस शीट में। वो आगे आने वाले लेक्चर्स में हम डिटेल में सीखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे जो मैंने आपको profit and loss account, balance sheet, financial result, financial position जो भी मैंने बताया है आपको, ये सब जो भी टॉपिक है हम आगे चल के बहुत डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। मेरा ये लेक्चर का खाली पर्पज़ इतना ही है कि आपको Identification बताना था कि रेवेन्यू ट्रांजैक्शन क्या होते हैं, कैपिटल ट्रांजैक्शन क्या होते हैं। बट मैंने आपको यहाँ पे थोड़ा और डिटेल में बता दिया है, जो हम काफ़ी और डिटेल में काफ़ी लेक्चर्स में कवर करेंगे आप आगे आने वाले लेक्चर्स में। अब जो हमारा फाइनेंशियल रिजल्ट है और फाइनेंशियल पोजीशन है या फिर प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट है और बैलेंस शीट है, अगर हम इसे कंबाइन कर देते हैं, इसको एक साथ में लेके आते हैं, तो हम उसे बोलते हैं फाइनेंशियल स्टेटमेंट बोलते हैं। तो ये जो मैंने आपको एक हायरार्की बता दिया है कि ये जो स्टेप्स होते हैं आपको थोड़ा ध्यान में रखने हैं, आपको कुछ भी इसमें से याद करने की ज़रूरत नहीं है आप, क्योंकि ये जो चीज़ें मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ ये चीज़ें काफ़ी बार बार रिपीट होगी और आपको ऑटोमेटिकली सब चीज़ें याद हो जाएंगी। बस आप इतना समझ के रखिए, Identification में हमें दो चीज़ें आइडेंटिफाई करनी पड़ती है, फर्स्ट होता है रेवेन्यू, दूसरा होता है कैपिटल।
ठीक है, आई थिंक आपको ये लेक्चर यहाँ तक समझ में आ गया होगा। तो इस लेक्चर को मैं यहीं पे क्लोज़ करता हूँ और आगे आने वाले लेक्चर में हम अपने आगे जो आने वाला टॉपिक है उसे कवर करेंगे। थैंक्स फॉर वॉचिंग और वीडियो, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।